Hi everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम बात करने वाले हैं DEFAMATION यानी कि मानहानि के बारे में। कई लोग दूसरे व्यक्ति की रेपुटेशन खराब करने के इंटेंशन से उनके बारे में कुछ भी गलत सलत या अनाप शनाप बोलते हैं या लिख देते हैं, तो दूसरा व्यक्ति ऐसे मामलों में उनके खिलाफ क्या एक्शन ले सकता है, आज हम उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले एक और इम्पॉर्टेंट बात कि अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही लीगल अपडेट्स दे सकें। हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 21 में कहता है that no person shall be denied of his right to life and personal liberty except if established by law. यानी कि हर भारतीय को अपने जीवन को संप्रभुता के साथ जीने का अधिकार है, वो इसे अपने मान सम्मान के साथ जी सकता है। इसके अंदर राइट टू रेपुटेशन का राइट भी होता है। लेकिन कई लोग किसी भी व्यक्ति के बारे में बिना किसी बेस के कुछ भी अनर्गल, कुछ भी अनाप शनाप, कोई भी बातें ऐसे ही लिख देते हैं या बोल देते हैं, जिससे सामने वाली व्यक्ति की इज्जत को, उसके मान सम्मान को समाज में ठेस पहुँचती है, उसके मान सम्मान में कमी आती है, तो वो व्यक्ति क्या कर सकता है, इसको आज हम बात करते हैं इसके बारे में। सेक्शन 499 बताता है कि DEFAMATION यानी कि मानहानि क्या होती है। कोई भी व्यक्ति अगर किसी भी दूसरे व्यक्ति के बारे में इस इंटेंशन के साथ कुछ लिखता है या बोलता है या इशारे से कोई ऐसी बात करता है जिससे दूसरे व्यक्ति की रेपुटेशन खराब होती है और जो बात बोली जा रही है वो झूठी है और गलत है और दूसरे व्यक्ति की रेपुटेशन खराब होती है, तो वो व्यक्ति उस व्यक्ति के खिलाफ केस कर सकता है। हालाँकि इसमें यह बात ज़रूरी है कि इस बात को पब्लिकली कहा जाए, यानी कि अगर किसी ने आपको अकेले में गाली दे दी या आपके बारे में आपसे ही कोई बात कह दी तो इसको मानहानि के दायरे में नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर वही बात वो दो दस लोगों के सामने बोल देता है, मान लीजिए कोई आपके ऊपर चोरी का इल्ज़ाम पचास लोगों के सामने लगा देता है या पब्लिकली बोलता है कि आप चोर हैं या आपने कुछ गलत बात कही है, कोई भी ऐसी बात जिससे आपकी समाज में इज्जत कम होती है, आपके ऊपर ऐसा कोई इल्ज़ाम लगा दिया जाता है जो कि झूठा है, तो आप उस व्यक्ति के ऊपर DEFAMATION यानी कि मानहानि का केस कर सकते हैं। सेक्शन 499 DEFAMATION यानी कि मानहानि को डिफाइन करता है और section 500 of Indian Penal Code IPC का सेक्शन 500 इसमें पनिशमेंट बताता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी की मानहानि करता है तो उसको क्या पनिशमेंट दी जाएगी। उसको दो साल तक की सज़ा दी जा सकती है, उसको दो साल तक की जेल हो सकती है या उसके ऊपर फाइन लगाया जा सकता है या दोनों ही चीज़ें हो सकती हैं।
इसके अलावा आपको ये जानना ज़रूरी है कि मानहानि DEFAMATION किस, कितने टाइप का होता है। ये दो टाइप का होता है। एक होता है लाइबल, यानी कि अगर कोई व्यक्ति आपके बारे में कोई ऐसी बात लिखता है, मान लीजिए न्यूज़पेपर में लिख दिया या किसी वेबसाइट में लिख देता है, कोई ट्वीट कर देता है या फेसबुक पे लिखता है या किसी तरीके से आपकी सोसाइटी में पर्चे बंटवा दिए जाते हैं, तो इसे बोला जाएगा लाइबल। और दूसरा होता है स्लैंडर, यानी कि कोई मौखिक रूप से बोलता है, वर्बली बोलता है या आपकी तरफ इशारा करके ये कहता है कि ये व्यक्ति चोर है या इसी तरीके से कोई झूठा इल्ज़ाम आपके ऊपर लगाया जाता है, तो उसे बोला जाता है स्लैंडर DEFAMATION. तो DEFAMATION दो तरीके का होता है, लाइबल और स्लैंडर। लाइबल होता है जो लिखकर आपकी बदनामी की जा रही है और स्लैंडर यानी कि जो बोलकर वर्बली आपकी बदनामी की जा रही है। तो सेक्शन 500 में ऐसे लोगों को दो साल तक की सज़ा दिलवा सकते हैं या फिर आप उनके ऊपर फाइन लगवा सकते हैं या दोनों ही हो सकती है। इसके अलावा आप सिविल प्रोसीजर के अंदर, सीपीसी के अंदर कॉम्पनसेशन भी मांग सकते हैं कि आपकी इज्जत का, आपके मान सम्मान को ठेस जो पहुंची है उसके लिए आप सामने वाले व्यक्ति से कॉम्पनसेशन भी मांग सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको उस व्यक्ति को एक नोटिस भेज, भेजना होता है, DEFAMATION का नोटिस भेजते हैं और उसमें आप उस व्यक्ति से कॉम्पनसेशन की मांग करते हैं या फिर आप उससे कहते हैं कि वो व्यक्ति आपसे माफ़ी मांगे, या तो आप अगर वो ऐसा नहीं करता है तो आप उसके ऊपर केस कर देंगे। तो DEFAMATION के केस में सबसे पहले आप उस व्यक्ति को नोटिस भेजते हैं और उसके बाद आप लीगल प्रोसीडिंग या तो क्रिमिनल या फिर सिविल DEFAMATION का केस उसके ऊपर फाइल कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं।